शंकर नगर के पास दो कारों में आग लग गई। एक कार का बोनट सहित इंजन व सीटें जल गई। दूसरी कार के चालक ने तत्परता दिखाते हुए अपनी कार हटा ली। हालांकि दूसरी कार की हेडलाइट के कवर को आग पकड़ ली थी। कार चालक नहीं हटाता तो दूसरी कार भी आग की चपेट में पूरी तरह से आ जाती। जानकारी मिलने पर दमकल विभाग के एक वाहन ने घटनास्थल पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। पुलिस भी मौके पर पहुंची थी। पुलिस के अनुसार बुधवार को दोपहर करीब एक बजकर अड़तालीस मिनट पर शंकर नगर चौक के पास एक इमारत के सामने कार क्रमांक M H thirty four B V three eight nine five और उसके बगल में कार क्रमांक M H thirty one F E two two three two खड़ी थी। पहली कार नंबर में अचानक शार्ट सर्किट होने पर आग लग गई। कार धू धू कर जलने लगी। कार में लगी आग पर काबू पाने के लिए एक व्यक्ति ने अग्निरोधक यंत्र का उपयोग किया, लेकिन आग तेजी से फैल गई। कार का बोनट, इंजन, माकिया सीटें जलकर खराब हो गईं। आग की चपेट में आने से बगल में खड़ी दूसरी कार के हेडलाइट का कवर जल गया। कार चालक ने तत्परता से कार हटा ली, जिससे उसे ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। दमकल कर्मियों ने आग पर काबू पाने से बड़ी अनहोनी टल गई। मोबाइल पर आरटीओ ऐप के अनुसार एक car Nagpur RTO passing Messrs Karamchand real estate private limited company के नाम पर वर्ष 2018 में पंजीकृत है। दूसरी कार चंद्रपुर आरटीओ पासिंग है। यह कार अतुल गणेश राव धोपटे के नाम पर रजिस्टर्ड है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.